हाँ जी, नमस्कार जी, गुड इवनिंग सभी को। आज अपने जो RPSC है दिनेश बोर्ड और प्रीवियस ईयर के जो प्रश्नों का जो एक सीरीज चला रखा है, उस सीरीज के अंदर आपने संख्या पद्धति टॉपिक के आज के चौथे दिन पे कल जैसे बात हुई थी अपने पास में कि 2015 के प्रश्नों को किया था, लेकिन उनकी संख्या ज़्यादा होने की वजह से कल पूरे नहीं कर पाए थे। तो आज 2015 और 2016 पे आए RPSC दिनेश बोर्ड राजस्थान बोर्ड को भी अपने शामिल करते हैं, जिसमें सामान्य रेट से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बाकी कोई किसी प्रकार का विशेष एग्जाम उससे संबंधित नहीं है, लेकिन फिर भी सभी एग्जाम के राजस्थान की भर्तियों को लेते हुए अपने प्रश्नों की सीरीज के अंदर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। क्लास की शुरुआत करें उससे पहले सभी साथियों के साथ अपने इस क्लास लिंक को शेयर करें। और दूसरी बात यह कि बताइएगा कि आवाज़ सही पहुंच रही है क्या अब तक मेरी? बिल्कुल, गुड इवनिंग जी। जल्दी से अपने सभी साथियों के साथ क्लास को शेयर कीजिएगा। उसके बाद में करते हैं अपने आज के पहले प्रश्न की शुरुआत। हाँ जी, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। संख्या पद्धति टॉपिक अपना क्रम से चल रहा था, 2015 के बने एग्जाम प्रश्न तक पहुंच गए थे। यदि सब कुछ सही से है तो फिर अपने करते हैं शुरुआत आज के पहले प्रश्न के साथ बिना किसी देरी के साथ में। सबसे पहले ये चीज जरूर थोड़ा सा नोटिस कीजिए कि LDC, CET, संगणक, स्कूल व्याख्याता, पटवारी, आरएस, Jr Accountant का पूरा का पूरा रिकॉर्डेड और लाइव कुछ क्लासेस अभी भी लाइव प्रतिदिन आते रहते हैं। आपके सिलेबस के कुछ टॉपिक हो चुके हैं और कुछ बचे हुए जिनको लाइव के माध्यम से अपने करते जा रहे हैं। सभी का सिर्फ और सिर्फ प्राइस 299, जो कि मेरा तो प्रयास ये रहेगा कि लंबे समय तक रहे, लेकिन फिर भी 15 अगस्त से पहले पहले अगर आप इससे किसी से जुड़ना चाहते हैं तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। मे भी बाद में हो सकता है कि प्राइस बढ़ाया, बढ़ाया जाए अपना। टेस्ट सीरीज में आप अच्छा सहयोग करें। फिर भी मैं कहता हूं कि बहुत सारे साथी अभी भी टेस्ट देने से डर रहे हैं, घबरा रहे हैं। सामना करना सीखिए। टेस्ट का स्तर कैसा भी हो सकता है, पर्सन सभी हो जाएं आपसे ये जरूरी नहीं होता। बहुत सारे पर्सन नहीं होंगे, डाउट बने रहेंगे। जो भी आपके प्रश्नों का एक निवेदन जरूर करूंगा आपसे, अगर आपके किसी प्रश्नों में कोई डाउट बना रह जाता तो प्लीज टेलीग्राम चैनल का जो डिस्कशन ग्रुप है उसमें डाल दिया करें। कारण यह कि बिजी शेड्यूल के कारण कभी कभार मैं आपका इस मैसेज का रिप्लाई नहीं दे पाता, उस पर्सन को सोल्व करके नहीं भेज पाता, तो आपके कोई ना कोई साथी जिनका मैथ जबरदस्त हो चुका है या अच्छे से वो जानते हैं, वो आपका समाधान करेंगे। यदि नहीं हुआ तो फिर मैं आपके साथ में जुड़ा ही हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपके प्रश्नों का डाउट टेलीग्राम जो Aimers Academy का आपने ज्वाइन किया उसी का डिस्कशन और ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आप अपना रिप्लाई भेज सकते हैं। ठीक है जी, तो चलते हैं अपनी शुरुआत करते हैं। टेस्ट सीरीज अपना संडे को टेस्ट होने वाला है। Jr Accountant, RS और पटवारी के लिए तो रहेगा आपका परसेंटेज टॉपिक रविवार को शाम को आठ बजे। और स्कूल व्याख्याता के लिए रहेगा बहुपद पॉलिनोमियल आपका टॉपिक बना रहेगा। तो ये जरूर जुड़िएगा टेस्ट सीरीज के साथ में अपने पास में। और आ जाते हैं अपने पहले क्वेश्चन Jr Accountant 2015 का क्वेश्चन। कल जाते जाते लास्ट पॉइंट भी अपना यहीं रुका था और वहीं से अपनी शुरुआत कर रहे हैं। Jr Accountant के क्वेश्चन पे रुके थे और वहीं से आगे बढ़ने की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आता है कि दो संख्याओं का योग सतानवे है और अंतर सैंतीस है, इन संख्याओं का गुणनफल क्या होगा ज्ञात करना है। आपको थोड़ा सा जानकारी रखना चाहिए और अच्छे से समझना चाहिए इस बात को कि अब जैसे उसने कहा दो संख्या, तो एक बार आप लिख के देखो, अगर एक संख्या एक्स है और एक संख्या वाई है, ऐसा जब क्वेश्चन आ जाता है तो देखो दो समीकरण क्या बनी, एक्स प्लस वाई, दोनों का जोड़ कितना दे रखा है सतानवे और दोनों का अंतर दे रखा है कितना दे रखा है अपने पास में सैंतीस। अगर ऐसा आप समीकरण बना के करते हो, अच्छा नहीं कर रहे हो संख्या पत्ती के अंदर, तो क्या करना चाहिए? आप ये कह रहे हैं कि यदि आपके सामने दो समीकरण लिखे जाए, एक प्लस में लिखे जाए और एक माइनस में लिखा जाए। गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग सभी को नमस्कार। तो यहां से बात करें कैसे करना होगा, ध्यान रखिएगा। यदि ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो कभी भी ऐसा समीकरण बना के करने के बजाय अगर एक बार जोड़ में और एक बार घटाव में आपके पास में समीकरण जैसे बढ़ने की सिचुएशन आए तो बड़ी संख्या बताने के लिए हमेशा उन दोनों का जोड़ करो, हमेशा और हमेशा जोड़ करो और जोड़ में दो का भाग दे दो। जो आपका योग और अंतर दिया उनका जोड़ करो और भाग दे दो। क्यों संख्या निकालना है ऐसे समीकरण के रूप में। सात सात चौदह हुआ, बारह और एक तेरह हुआ, भाग देना है दो का, तो यहां से हो गया सड़सठ। बड़ी संख्या आपको प्राप्त होगी सिक्सटी सेवन। अगर उसने पूछा होता तो क्वेश्चन खत्म था। यदि वो छोटी संख्या पूछता है, यदि वो छोटी संख्या आपसे पूछता है तो उस केस में अब इन दोनों का जोड़ नहीं करना, अब दोनों का अंतर करना है और भाग दो का दे देना है। तो मान प्राप्त हुआ कितना, साठ। साठ में दो का भाग दिया कितना आया, तीस। बस आपका क्वेश्चन खत्म हुआ। अगर आपने बड़ी संख्या पूछी होती तो सड़सठ, छोटी संख्या पूछी होती तो तीस। तो आप ये समीकरण बनाने का अगर कोई क्रम लिख रहे हो या कर रहे हो तो ये गलत है, ये मत कीजिएगा आगे से। ये कब करना है, जब हमें दोनों दो संख्याओं का जोड़ और दो संख्याओं का अंतर दिया जाता है। अब उसने कहा है कि दोनों का गुणनफल बताना है, कोई बात नहीं जी बता देते हैं, जब संख्या प्राप्त होगी तो गुणा करना कौन सी बड़ी बात है। ये सात या इक्कीस, अठारह और दो कितना हो गया बीस। देखिएगा ऑप्शन ए ही आ रहा है क्या, टू जीरो वन जीरो। हाँ बिल्कुल सही जा रहे हैं भीम, कुलदीप, अनु, सानू, अर्श। बिल्कुल लाइक जरूर करना है जी, क्लास को लाइक तो करने का फर्ज बनता है आपका, और अपने सभी ग्रुप्स में शेयर भी कीजिएगा। ये अपना क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। चलिए आगे आते हैं इसी प्रकार से सेकंड नंबर क्वेश्चन।
इसे एक एग्जाम्पल के साथ थोड़ा सा समझ लीजिए ताकि भविष्य में ऐसी गलती दोबारा कभी करो ना और समय तो बिल्कुल भी जाया ना करें। मान लीजिए आपके सामने दो संख्या दे दी, एक तीन और एक छह। अब वो कहते हैं कि इसका व्युत्क्रम करो, तो हमने व्युत्क्रम कर दिया। तीन का हो गया एक बटे तीन, छह का हो गया एक बटे छह। अब यहां से देखिए इसी प्रश्न को कीजिए, इन दोनों संख्याओं का अगर आप जोड़ करोगे तो कितना प्राप्त होगा, तीन प्लस छह, जोड़ कितना हो गया नौ। इन दोनों का अगर आप गुणा करोगे तो कितना प्राप्त होगा, तो तीन का गुणा छह से किया कितना हो गया अठारह। अब आइए क्वेश्चन पे, देखो आपने छोटे छोटे तीन प्रश्न पूछे, क्या कोई भी दो संख्या ले ली तीन छह, एक बार जोड़ पूछा आपने कहा नौ, गुणा पूछा आपने कहा अठारह, मैंने पूछा व्युत्क्रम आपने पक्ष बदल दिए एक बटे तीन एक बटे छह। अच्छा अगर इस व्युत्क्रम का जोड़ करना पड़े तो कितना आएगा, इस व्युत्क्रम का जोड़ करना पड़ेगा, व्युत्क्रम का जो प्राप्त हुआ है मान उनका अगर जोड़ करो तो जोड़ करके देखते हैं, one plus three one by six, LCM कितना आया अपने पास में, लघुत्तम आया, और सॉरी अठारह कहाँ जा रहे हैं, छह पे भी रुक सकते थे, यहाँ से आया छह अपने पास में। इस केस में आगे चलिए, यहाँ से आप इसे हल करेंगे, तीन से हुआ दो, ये हुआ दो, यहाँ से छह से हुआ एक, मान प्राप्त हुआ कितना, तीन बटे में छह। ठीक है, अपने पास में काटने को आप आगे भी बढ़ सकते हैं। इसी प्रकार से आप इसे अगर मान लीजिए एलसीएम छह ले रहे हैं, अगर आपने एलसीएम अठारह लिया तो इनका एलसीएम अठारह लिया तो तीन से कटा छह अपने पास में, छह से कटा तीन, रिजल्ट कितना प्राप्त हुआ नौ बटे अठारह। हालांकि एलसीएम तो छह ही आएगा अपने पास में, पर इस आंकड़े से देखिएगा किसी भी चीज को हल करें, इसका अंतिम रिजल्ट कितना है एक बटे दो, इसका अंतिम रिजल्ट कितना है एक बटे दो। तो कहने का मतलब ये होता है कि जब भी आपसे कभी ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, जब भी किन्हीं दो संख्याओं का जोड़ और गुणा आपको दे दिया जाए, ये रहा जोड़ ये रहा गुणा, अगर दे दिया जाए और आपसे अगर उनके व्युत्क्रमों का जोड़ बताना पड़े, अगर ऐसा करना हो तो किसी प्रकार के समीकरण नहीं बनाना, आपको ध्यान रखना है कि ऐसा जब किया जाता है तो उन संख्याओं का योग यानी जोड़ को ऊपर लिख दीजिए, गुणा को नीचे लिख दीजिए, रिजल्ट प्राप्त हो जाता है केवल इतना करने से। अब देखो जोड़ कितना था, नौ था, गुणा कितना था, अठारह था, इसे हल किया, रिजल्ट देखो कितना प्राप्त हुआ एक बटे दो, यही तो आप बता रहे थे। तो केवल इतनी सी बात को याद रखना है। कितना कह रहे हैं यहाँ पर, पैंतीस बटे बारह, बारह बटे पैंतीस, मिला जुला सा आंसर आ रहा है। फिर फिलहाल मैं फिर से कहने जा रहा हूं, अगर आपको दो संख्याओं का जोड़ और गुणा दिया जाता है तो पहला ये काम कर सकते हैं कि व्युत्क्रमों का योग, उनके व्युत्क्रमों का जो संख्या थी उनके व्युत्क्रमों का योग करोगे तो ऐसा बताने के लिए जोड़ ऊपर लिख दो, गुणा नीचे लिखो, तो जोड़ कितना है बारह, गुणा कितना है पैंतीस, तो मान प्राप्त हुआ बारह बटे पैंतीस।
लेकिन अगर वो ये कहते हैं योग का व्युत्क्रम, देखो पहले आपने व्युत्क्रमों का योग किया, फिर इसका व्युत्क्रम आपको करने का कह दिया, और इसका व्युत्क्रम यानी मल्टीपल इनवर्स की बात हो रही है, और बारह बटे पैंतीस का व्युत्क्रम किया तो रिजल्ट प्राप्त होगा कितना, पैंतीस बटे बारह। यही आपसे पूछा था, आपका सही ऑप्शन कौन सा प्राप्त हुआ, सी, Jr Accountant का। एक बार फिर से 2015 का, हाँ वापिस से व्युत्क्रम बोला, इसलिए बारह बटे पैंतीस पे कोई जा रहे थे गलत थे, पैंतीस बटे बारह बिल्कुल अर्श ठीक जा रहे हैं आप, भीम ठीक थे, अनु बाद में आपने अपना आंसर चेंज किया, पहले बारह पैंतीस। तो ये ध्यान रखना है, ये केवल इतनी सी प्रॉपर्टी को समझ लीजिए, हमेशा होता है अगर आपका क्वेश्चन में ऐसा दिया जाता है, और ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो बार-बार एग्जाम के साथ में, अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा की गाइड पढ़ रहे हैं तब भी ये क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर पर आपको मिल ही जाता है ज्यादातर। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड अपने पास में है बारह बटे पैंतीस। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, क्योंकि अपने पास में number system और आपका जो क्या दूसरा टॉपिक फ्रैक्शन यानी भिन्न, दशमलव भिन्न दोनों को साथ लेके चल रहे हैं, और उस केस के अंदर देखिए आपसे आरोही क्रम असेंडिंग ऑर्डर पूछा जा रहा है। तो जैसा भी आपके सामने ये क्वेश्चन आता है, मैंने कहा कभी भी आप किसी और तरीके पे नहीं जाएंगे, ना तो आप परसेंटेज पे आना है, ना आपको एलसीएम पे आना है, ना आपने दशमलव में जाना है, पॉइंटों पे जाना है, आपको केवल बाय ऑप्शन आपका यूज करना है। आरोही क्रम यानी छोटे से बड़े के क्रम में मैं बाय ऑप्शन चेक करना चाहूंगा। पहला ऑप्शन लिख देता हूं चार बटे पांच, सात बटे नौ, एक बटे दो, तीन बटे पांच। दोबारा लिखना पड़ रहा है क्योंकि वहां पर स्पेस कम है अपने पास में, या यहीं खत्म कर देते हैं, क्वेश्चन को बड़ा कर लेते हैं। आइए अपने कौन सा क्रम पूछा है कि जी आरोही असेंडिंग ऑर्डर पूछा है। चलते शुरुआत करते हैं असेंडिंग, छोटे से बड़े के क्रम में। तो जैसा क्रम पूछा जाता है वैसा सिंबल लगा लिया करो। सबसे पहला काम ये है, आरोही पूछा है तो ये सिंबल लगाया। अब हम करते हैं गुणा, नौ चौके होता है छत्तीस, सात पांचे होता है पैंतीस, और आप बताओ छत्तीस बड़ा है कि पैंतीस बड़ा है, आप कहेंगे छत्तीस बड़ा है। अगर आपका सिंबल मैच नहीं करा इसका मतलब क्रम गलत है, यहीं पे आपका पहला ऑप्शन कट गया, पहला ऑप्शन आपके हाथ से गया। आप किस पे जा रहे हो, बी पे। मैं बी पे पहुंच रहा हूं, चेक करता हूं। बी पे फिर से वही सिंबल लगाइए, क्रम आरोही है तो आरोही लगा लेते हैं। दो का गुणा आप तीसरा गुणा करो, दो का गुणा तीन से छह, सात का गुणा एक से सात, सात बड़ा होता है छह से, सिंबल मैच करा, बिल्कुल बढ़िया सही चल रहे हैं अपने। और आगे बढ़ो, पांच का गुणा एक से पांच, दो का गुणा तीन से छह, यहाँ पर भी सिंबल मैच कर रहा है, छह बड़ा होता है पांच से। और आगे चलो, नौ तिया सत्ताईस होता है, सात पांच पैंतीस होता है, पैंतीस सत्ताईस से बड़ा है, ये भी सही है। आप लास्ट पॉइंट पे आगे, सात पांच पैंतीस होता है और नौ चौके छत्तीस होता है। आप देखेंगे सारे सिंबल आपके सही क्रम में चले, इसका मतलब आपका सही ऑप्शन प्राप्त हुआ कौन सा, बी। केवल और केवल यही एक आसान और एक अच्छा तरीका है जब भिन्नों की तुलना करते समय या आपसे आरोही या अवरोही, असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर आपसे पूछा जाता है। और मैं देख पा रहा हूं कि आप सभी का आंसर सही जा रहा है ऑप्शन नंबर बी के साथ में।
चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की ओर। एक ऐसा क्वेश्चन जिसमें करने में थोड़ी सी एनर्जी लगेगी आपकी, लेकिन ध्यान से अगर ध्यान पढ़ेंगे करेंगे तो हो जाएगा क्वेश्चन आपसे। कि जी भिन्नों का न्यूनतम, वह न्यूनतम भिन्न, एक छोटी से छोटी भिन्न वो प्राप्त करो जिसको इसमें जोड़ दें तो आपको पूर्णांक प्राप्त हो जाएगा, पूरा पूरा मान प्राप्त होगा। ये कहना है अपने इस क्वेश्चन में। आपके सामने कुछ भिन्नें दी गई, जब आप इनका जोड़ करेंगे आपका रिजल्ट भिन्न में प्राप्त होगा। वो कहता है कि जो जोड़ भिन्न में आया है उसमें एक और संख्या जोड़ो और ऐसे जोड़ो कि रिजल्ट पूरा पूरा प्राप्त हो जाए। तो ये कैसे करेंगे, उस केस में देखिए क्या करना है अपने को। सबसे पहले आपका एक, दो, तीन और चार, अगर आप इनका जोड़ करें चार तीन सात और दो नौ और एक दस, आपका इन सब का जोड़ तो वैसे ही ऑलरेडी पूर्णांक आएगा कि नहीं आएगा। तो दस अगर आपने सभी के पूर्णांकों का मिश्रित भिन्न से पहले का जोड़ किया तो सबका मान पूर्णांक में आ ही रहा है। उस केस के अंदर तो इनका कोई रोल है नहीं, क्योंकि इसमें तो कुछ जोड़ने की आवश्यकता नहीं, मान पूरा पूरा आया। तो क्या बचा, अब पीछे जो भिन्न बची है, भिन्न का जो रूप बचा है उन्हें बाहर निकाल लो। दो बटे तीन, तीन बटे चार, चार बटे पांच और पांच बटे छह। अब इनका जोड़ करो, इनका एलसीएम, इनका लघुत्तम कितना आएगा, वन ट्वेंटी आ जाएगा अपने पास में, और वन ट्वेंटी आ जाता है अपने पास में। वैसे तो सिक्सटी भी नहीं आ जाएगा क्या अपने पास में, देखते हैं तीन चार पांच है, ठीक है, साठ से काम बन सकता है अपने पास में। तो ये आया अपने पास में साठ। अब आते हैं अपने पास में तीन से अपने बात करें तो तीन से कितना, बीस, बीस दुआ चालीस। चार से बात करें तो तीन, तीन से हो गया नौ अपने, चार से सॉरी पंद्रह, पंद्रह तिया हो गया कितना, पैंतालीस। यहां तक भी ठीक है अपने पास में। केवल और केवल इन भिन्नों का जोड़ने का काम करना और कुछ नहीं करना। ये चालीस, यहां से पंद्रह पैंतालीस, यहां से बारह चौके अड़तालीस, यहां से दस पंजे पचास। अब इनका जोड़ कर लेते हैं। आठ पांच तेरह अपने पास में, बारह और पांच सत्रह और एक अठारह, माना है कितना साठ। यहां तक ठीक बात है। अब आगे चलते हैं, आगे चलेंगे, इसको हल करेंगे तो इसका हल करने के बाद में देखो पूरा पूरा रिजल्ट आ रहा है। साठ से तीन आ रहा है अपने पास में, साठ से तीन तो शर्त ऐसी, तो अपने पास तीन से ही तीन बटे साठ अपने पास में। यहां तक की बात तो है ठीक। अब देखते हैं आगे क्या कहा आपने। बिल्कुल जी नमस्ते सभी को। अभी क्वेश्चन मेरे ख्याल से बी तो शायद पिछले प्रश्न का आंसर था, यहां पर अपनी गाड़ी आके रोक देते हैं। अब बताइए कि क्या जोड़ना है। अब वो ये कहते हैं कि इसमें क्या जोड़ें कि पूरा पूरा मान प्राप्त हो जाता है अपने पास में। तो यहां से तीन भी पूरा पूरा पूर्णांक है, इसको भी बाहर निकाल दीजिए, बचा क्या अपने पास में थ्री बाई सिक्सटी।
अब इसमें अगर हम कहें इसको काट दिया तो काटने के बाद में कितना रिजल्ट आएगा, तो आएगा एक बटे बीस, ये भी ठीक है। अब बताइए एक बटे बीस में क्या जोड़ें कि संख्या पूरी पूरी प्राप्त हो जाए। उस केस के अंदर आप देखिए आपके पास में जो एक बटे बीस है, अगर मैं एक बार बी ऑप्शन के साथ चलूं और बी ऑप्शन कहता है कि उन्नीस बटे बीस जोड़ दो, अगर मैं ऐसा जोड़ूंगा तो क्या आपका लघुत्तम बीस और ऊपर भी उन्नीस और एक बीस, पूरा पूरा मान एक प्राप्त हुआ कि नहीं हुआ? बस यही तो बात है। ऐसे पर्सन में क्या करना होता है, हर जैसा होता है वैसे का वैसा लिखा करो और इन दोनों का जो गैप होता है वो लिख दो, वही जोड़ने का काम है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आपको कह दिया कि तीन बटे सात रिजल्ट प्राप्त हुआ है, वो कहता है कि अब बताओ इसमें क्या जोड़ें कि पूर्णांक प्राप्त हो जाएगा, तो उस केस में सात तो आएगा ही आएगा, इन दोनों का अंतर कितना है चार बटे सात। तो ये आपको करना था हमारे ऑप्शन नंबर बी उन्नीस बटे बीस की बात आ रहे हैं। बिल्कुल बढ़िया भीम अनु संदीप से ही जा रहे हैं आप। बाकी देखियो साथियों थोड़ा सी समस्या आ रही है मेरे ख्याल से। दो बातें पहले ध्यान रखना था कि पूर्णांक वाले मान का तो इस पर्सन में कोई रोल था ही नहीं, क्योंकि उनका जोड़ तो वैसे भी पूरा पूरा आ रहा था। आपको भिन्न संख्या उठानी थी, सारे भिन्न रूप उठाए, इनका जोड़ किया, जोड़ करने पे लास्ट रिजल्ट एक बटे बीस प्राप्त हुआ। तीन को क्यों काट दिया क्या जी तीन तो फिर पूरा पूरा पूर्णांक मान था और आपको भिन्न का जो रिजल्ट है उसको लेके आगे चलना था, और भिन्न एक बटे बीस में क्या जोड़ें कि वो पूरा पूरा मान प्राप्त हो जाए, उस केस में मैंने तरीका बता दिया। हर बिल्कुल सेम लिखा करो, इन दोनों का अंतर अंश में लगा दो, वही आपका रिजल्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ अपने पास में। बिल्कुल बढ़िया, जिनका नहीं हुआ उनको समझ में आया होगा, और जो करके वो बहुत बढ़िया कर रहे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। एक अच्छा क्वेश्चन, बार वाला क्वेश्चन है अपने पास में, ध्यान से अच्छे से करेंगे आप। 3.6 पे बार अपने पास में। अब मैंने आपको एक तरीका बताया था कि यदि आपका प्रश्न जोड़ और घटाव पे होता है तो आपको सीधा सीधा जोड़ और घटाव कर देना, लेकिन ये केवल और केवल तब मैंने कहा था जब समान आवर्ती हो, सबके बार रूप एक जैसे हो तब करना है। लेकिन आपके दिए गए प्रश्न में ऐसा नहीं है, सबके बार रूप अलग अलग है आपके सामने। उस केस में कैसे करना है वो देखिएगा। सबसे पहले आप इसका भिन्न रूप बनाएंगे तो पहले का भिन्न रूप क्या आएगा, तीन से ही छह बटे नौ। ये लिखना समझ में आएगा क्या? पॉइंट से, ये क्वेश्चन यहां से है, पॉइंट से पहले का जो मान होता है वो उसे मिश्रित वाला रूप दे दीजिए, बाकी बार के नीचे जितने होते हैं उतने नौ लगाते हैं, ये बात आप जानते हैं। और आगे बढ़िएगा, इसको क्या लिखना है, तो इसको लिखेंगे दो से ही नौ बटे निन्यानवे, ये भी ठीक लिखा आपने। और आगे बढ़िए, पांच से ही दो बटे नौ, ये भी ठीक लिखा आपने। और क्या लिखना है, दो से ही इकसठ बटे निन्यानवे। सबसे पहली लाइन तो आपको देखना है कि यदि आप पहले से जानते तो बहुत बढ़िया कर रहे होंगे, यदि नहीं जानते तो मुझे बताइए आपको ये भिन्न बनाना समझ में आया क्या? क्योंकि आवर्ती बार वाली संख्याओं का भिन्न नहीं बना पाए तो भिन्न टॉपिक का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आप छोड़ रहे हैं।
तो बार की संख्या थी, बार के नीचे जितने अंक होते उतने नौ लगाते हैं, ये हम जानते हैं। पॉइंट से पहले का जो अंक होता है वो मिश्रित रूप लेता है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे, हम बात करते हैं। क्वेश्चन के अंदर देखो सबसे पहले पूर्णांकों को जोड़ना आना चाहिए। मिश्रित का सरलतम रूप बनाने का प्रयास करोगे देखो बड़ा प्रश्न बना लेंगे। अब देखिए पहले पूरी पूरी संख्याओं का जोड़ घटाव करो। तीन और दो कितना हो गया पांच, पांच में से कितना गया पांच, ये तो हो गया जीरो, और क्या बचा दो, ये राजी दो, पूर्णांक का मान बचा है दो, पीछे क्या रह गया भिन्न, देखो क्या रह गया यहां पर रह गया छह नौ। काटने की गलती कभी मत करना, ऐसे प्रश्नों में काटना नहीं है, इस बात का ध्यान रखना। यहां आया दो नौ और यहां आया इकसठ निन्यानवे। काटना नहीं है इस बात का जरूर ध्यान देना, क्योंकि नौ निन्यानवे छह नौ को काटा जा सकता है, लेकिन आपका जो आंकड़ा है वो नौ के रूप में बना रहने दीजिए, आसान रहेगा, अच्छा कर पाएंगे हम अपना क्वेश्चन। तो इस केस में आगे बढ़ते हैं। दो तो बिल्कुल ब्रैकेट के बाहर बना ही रहेगा अपने पास में। अब बताओ एलसीएम लघुत्तम क्या आएगा, क्या जी निन्यानवे ही आएगा, लिखो फिर निन्यानवे अपने पास में। नौ से भाग दिया ग्यारह, ग्यारह छिके हो गया छियासठ, निन्यानवे का भाग निन्यानवे में आया रिजल्ट एक यानी नौ, नौ का भाग दिया ग्यारह, ग्यारह तो हो गया बाईस, और निन्यानवे का भाग दिया तो आया इकसठ। यहां तक बात समझ में आई है कि नहीं? पहले भिन्न बनाना समझ में आ जाना चाहिए था, बाद में पूर्णांक का रोल खत्म किया आपने, बचे भिन्न वाले मान को जोड़ते जा रहे हो, ब्रैकेट के बाहर दो है, ध्यान रखना ये दो गुणा वाला नहीं है, ये आपका भिन्न का मिश्रित रूप वाला मान है। अब इसे हल कर देते हैं। छियासठ में से बाईस गया तो कितना बच गया जी चौवालीस, चौवालीस और साठ हो गया सौ, सौ और दस हो गया एक सौ दस, अच्छा सॉरी एक सौ चौवालीस है यहाँ पे, चालीस और साठ हो गया सौ, एक सौ पांच हो गया, एक सौ पांच में नौ जोड़ दिया एक सौ चौदह हुआ अपने पास में, तो रिजल्ट आया एक सौ चौदह बटे में निन्यानवे। लेकिन इससे पहले क्या है, क्या जी दो लगा हुआ है, इसे हल कर देते हैं। हल करेंगे तो देखो इस एक सौ चौदह बटे निन्यानवे का अलग से काम कीजिए। एक सौ चौदह के अंदर जब आप निन्यानवे का भाग देंगे पूरा पूरा कितने पे जाएगा, एक पे, तो बचेगा क्या पंद्रह, जो पंद्रह बचेगा वो ऊपर जाएगा और नीचे क्या आएगा जी निन्यानवे। पहले से दो पूरे पूरे थे ही, एक और मिला तो वो कितना गया तीन, तो आपका सही क्वेश्चन आया तीन से ही पंद्रह बट्टे निन्यानवे। और जब आप इसका बार रूप बनाएंगे तो क्या लिखेंगे तीन पॉइंट वन फाइव पे बार। ये तो मेरा आंसर आ रहा है, पर मैं देख पा रहा हूं कि यहां पर कोई ऑप्शन है ही नहीं, तो शायद मैं जहां तक की बात करूं बिल्कुल सही हूं, कॉन्फिडेंस हूं। अगर आप बी के बात करें तो बी का आंसर क्या क्या थ्री पॉइंट वन टू आ रहा है क्या आपका?
अगर ऐसा आ रहा है तो फिर देखिए, और मेरा तरफ से आंसर जो आया वो 3.15 पे बार है। अगर मैं सही चल रहा हूं और आंकड़े सही लिखे हमने और आपका भी आंसर आए तो अपने ऑप्शन को बदल देते हैं, हो सकता है कोई त्रुटि हो, लेकिन मेरे ख्याल से कैलकुलेशन में मैंने किसी प्रकार की गलती नहीं की। फिर भी आप एक बार चेक करें और बताएं 3.15 आ रहा है क्या। हाँ ऑप्शन नहीं, वो कोई बात नहीं, देखो नहीं होना तो क्वेश्चन तो अपना ही है। <clears throat> बिल्कुल बढ़िया, कुलदीप सही जा रहे हैं ई, तो आपका सही आंसर प्राप्त होगा 3.15। नहीं है तो हम बना देते हैं, ये रहा हमारा ई ऑप्शन 3.15 पे बार। तो ध्यान से, क्वेश्चन में थोड़ा एरर था, पर क्या फर्क पड़ता है, हमने क्वेश्चन सही किया, ऑप्शन हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो कोई नया बना देंगे। तो आपका सही आंसर प्राप्त हुआ 3.15 पे बार। एक अच्छा और शानदार क्वेश्चन है। अब यही क्वेश्चन आसान तब होता जब सभी में दशमलव के अंकों के बाद दो दो अंक होते। अगर दो दो अंक होते तो फिर आवर्ती इक्वल थी, फिर आप सीधा जोड़ घटाव कर सकते थे। लेकिन यदि समान अंक नहीं है तो आपकी एक मजबूरी है, आवर्ती रूप को पहले भिन्न बनाओ, भिन्न का जो रिजल्ट आया उसको वापस आवर्ती यानी बार रूप में लेके जाना है। और ऐसे प्रश्नों में कोई शॉर्टकट नहीं है, आपको लघुत्तम लेना, जोड़ घटाव करना, ये सब चीजें देखो अच्छे से आना चाहिए और वो तो आपके अच्छे से है ही है। बिल्कुल बढ़िया। तो ये अपने पास में फिफ्थ का आंसर आया 3.15। ध्यान से करेंगे ये पीडीएफ। एक चीज बताना चाहूंगा कि जो भी क्लास की पीडीएफ है वो Aimers Academy के टेलीग्राम चैनल पर मैं डालना शुरू कर दूंगा। क्लास होने के जस्ट बाद जैसे ही शाम को समय मिलता है मैं पीडीएफ भी आपको उपलब्ध करवा दूंगा। आप इनको दोबारा क्वेश्चन करना चाहें तो करके देख सकते हैं। बोर्ड वर्क वाला नहीं जाता क्योंकि उसको मैं बाहर नहीं निकाल पाता कभी कभार। आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे। इस क्वेश्चन में थोड़ा एरर आगे बढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवंथ पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7, एक बांस का 1/4 भाग काले रंग से है, 2/5 भाग हरे रंग से है और शेष 21 मीटर लाल रंग से रंगा हुआ है। बांस की लंबाई क्या है? भिन्न पे बना क्वेश्चन। देखो तीन ही तरह के क्वेश्चन होते हैं, दो का मैं बार बार जिक्र कर रहा हूं। एक आवर्ती रूप में बार रूप में बना प्रश्न आता है भिन्न पे, दूसरा रहता है भिन्न छोटी कौन सी है बड़ी कौन सी, और तीसरा आ जाता है कि भिन्नों के स्टेटमेंट पे क्वेश्चन अपने पास। स्टेटमेंट में आपको कहा जाता है कि किसी न किसी एक भिन्न का रिजल्ट आपको उपलब्ध करवाया जाता है और बाकी का मान आपसे पूछा जाता है। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हमारे पास में एक बांस का टुकड़ा है, इस बांस के अंदर आपने कहा क्या कि 1/4 भाग काले रंग से रंगा हुआ है, 1/4 भाग तो है काले रंग से, ये राजी बिल्कुल, और कितना two by fifth, two by five अपने पास में क्या है हरे रंग से लगा है, 2/5 हरे रंग से है, और जो शेष है ये राजी शेष, इसकी लंबाई बता दी क्या ये किस मीटर का है और ये किस रंग से, लाल रंग से रंगा, बिल्कुल जी ये राजी लाल रंग अपने पास में लगा देते, रंग भी लगा देते हैं, ये रहा।
अब वो ये कहता है कि जी करो इसे, और ये बताओ कि वो जो बांस का, जो बांस है अपने पास में, उसकी पूरी लंबाई कितनी है। तो बड़ा आसान सा काम है। सबसे पहले तो ये देखो, कभी भी भिन्नों के अंदर कुछ हिस्सा निकाल दिया जाता है, शेष कितना बचा ये बताने के लिए भिन्न का हमेशा मान एक होता है, पूर्ण रूप में एक होता है। एक में से जो जो हिस्सा निकालना है उसको माइनस कर दो, एक बटे चार माइनस दो बटे पांच। ऐसा करने से क्या प्राप्त होगा, आपको शेष भाग प्राप्त हो जाएगा। कौन सा, वो जो लाल रंग वाला है। तो पहले ये पता करते हैं, लघुत्तम आपने लिया बीस, यहां से आया बीस, चार से पांच, पांच से चार दो आठ, आठ पांच तेरह, और रेट आया कितना, सात बटे बीस। देखो ये माइनस करना, लघुत्तम लेना शायद आप जानते हैं, इसलिए मैंने सिर्फ कैलकुलेशन किया है। अब मुझे बताइए आपका जो शेष भाग यहाँ पर दिया वो कितना है, कि जी सात बटे बीस है। किस रूप में, भिन्न रूप में। उसका मान कितना दे रखा है, इक्कीस मीटर दे रखा है। किस रंग का है, कि जी लाल रंग का है। तो अब आपको ध्यान रखना है, अगर आपको कभी भी किसी एक भिन्न का मान उपलब्ध हो जाए, अगर किसी एक भिन्न का मान उपलब्ध हो जाए तो उस केस के अंदर पूरी वो वैल्यू कितनी है, पूरी लंबाई कितनी है, पूरा धन कितना है, पूरा मान कितना है, ये बताना पड़े तो उस केस में ज्यादा कुछ नहीं करना, उस भिन्न को पलट के गुणा करना चाहिए। तो जो भिन्न का रिजल्ट मिल जाता है, पूरा मान बताने के लिए भिन्न को पलट के गुणा करना है। तो सात से कर दिया तो तीन और बीस दिया कितना हो गया, साठ मीटर जो है वो पूरे बांस की लंबाई है। आपका कौन सा ऑप्शन नंबर डी जाना चाहिए था। बिल्कुल मैं देख पा रहा हूं <clears throat> कुलदीप, अनु, भीम बिल्कुल सही जा रहे हैं डी। अब हरीश इस जो आपने फेस भेजा इसका मतलब और समझ में नहीं आता मेरे को क्या लिखा है इसका, लेकिन रिजल्ट जो है वो साठ मीटर आया और आंसर आप दे नहीं पाए इस प्रश्न में। तो जो जिन्होंने भी दिया वो बिल्कुल बढ़िया, सुनील डी ठीक जा रहे हैं। तो आपका क्वेश्चन नंबर सात जो कि टैक्स असिस्टेंट का क्वेश्चन नंबर सात अपने पास में। चलिए इसी प्रकार से आगे बढ़ते हैं। संगणक दो हज़ार पंद्रह में भी एग्जाम हुआ था, अठारह में भी हुआ था, और अब आपके पास में बीच में अठारह के बाद में भी शायद एक और एग्जाम हुआ अभी लास्ट, और अब एक और भर्ती अपने सामने। घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए अपने पास में। <clears throat> घटते क्रम मतलब बड़े से छोटे के क्रम में, बड़े से छोटे के क्रम में करना है आपको, बाय ऑप्शन चलना है। मैंने बहुत अच्छे से सिखाया है आपको। आ जाते हैं अपने पास में, बाय ऑप्शन करना शुरू करते हैं। अब अपने को क्वेश्चन के जिस भी ऐसा क्वेश्चन आता है, आपका ध्यान कभी भी क्वेश्चन पे नहीं होना चाहिए। मैं क्वेश्चन भी यहां से हटा रहा हूं, आपको सीधे किस पे आना है, ऑप्शन पे आना है। और ऑप्शन पे आएंगे तो दोबारा से पढ़ो, कौन सा क्रम बनाया था आपसे पूछा है अवरोही क्रम। कौन सा पूछा है, अवरोही क्रम, यानी घटते हुए क्रम में। ये पूछा ना, थोड़ा देख लेते हैं।
घटते क्रम में, बिल्कुल ठीक है। आइए बाई ऑप्शन करने की शुरुआत करते हैं। आपका पहला ऑप्शन, चलिए शुरुआत करें। सबसे पहले तो घटते क्रम का सिंबल लगाओ। घटते क्रम का सिंबल ये होता है, ठीक है। ये क्रम किसका होता है? बढ़ते क्रम का। ये किसका होता है? घटते क्रम का। सिंबल लगा दी। अब गुणा करना है केवल और केवल। चौदह तिया बयालीस है, पंद्रह दुआ तीस है, तो ये तो क्रम ठीक है, बयालीस बड़ा है तीस से। आगे बढ़ते हैं, पच्चीस दुआ पचास है, सोलह तिया अड़तालीस है, ये क्रम भी ठीक है। यहां तक बात बढ़िया बनी। आगे बढ़ते हैं, पच्चीस आता एक सौ पिचहत्तर होता है और बारह सोलह, सोलह दुआ बत्तीस, सोलह और तीन एक सौ बानवे, ये भी ठीक है, एक सौ बानवे और एक सौ पिचहत्तर अंतिम पॉइंट पे है। सात आठ छप्पन और बारह तिया छत्तीस। बड़ी अच्छी और संयोगवंश बात यह है कि आपका पहला ऑप्शन ही सही है। <laughs> देखो आऊ तो ठीक है, पर आऊ का, आऊ भी तो अलग तरह के होते हैं, उसमें भी तो कई पर्यायवाची बन जाते हैं अपने पास में, ठीक है। तो ये अपने पास में पहला ऑप्शन प्राप्त हुआ, छप्पन बड़ा है किससे? छत्तीस से अपने पास में। क्वेश्चन नंबर जो अपना कौन सा चल रहा था, आ जाते हैं, थोड़ा सही कर लेते हैं। हाँ, संगणक का आठवां क्वेश्चन अपने 2015 के एग्जाम का। तो एक चीज तो आपको समझ में आ जानी होगी कि भिन्नों के क्रम पे बना का भी प्रश्न आ जाए तो आपको किसी और तरीके पे नहीं जाना, सीधा सीधा आपको काम करना है क्या कि आप छोटे या बड़े का क्रम बना लो और बाई ऑप्शन चलना शुरू कर दीजिए, फिर सीधा सीधा उनको कैलकुलेट करते चलिए। आपका क्वेश्चन नंबर आठ, सिंबल का अगर ध्यान रखा और आपने गुणा सही पड़ गए तो कितना भी बड़ा क्वेश्चन क्यों ना हो उससे फर्क नहीं पड़ेगा कि चारों ऑप्शन ही अगर अलग अलग दे रखे हैं वैल्यू के, तब भी आप कर जाते हैं, लेकिन आदत ये और केवल और ये होनी चाहिए। अब ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है अपने पास में। अब इस क्वेश्चन में क्या करना चाहिए वो तो आपको देखना चाहिए, क्योंकि आपके ने कहा कि जब ये क्रम पूछ ले छोटे से बड़ा तब तो ठीक बात है, लेकिन अगर आपके पास में चारों ऑप्शन एक एक वैल्यू के साथ आ जाए तो, तो देखो क्रम बनाने के लिए अगर आपने उस वज्र गुणन का यूज किया तो प्रत्येक दो भिन्नों की तुलना की जा सकती है। इसलिए फिर मैं ये कहूंगा कि अगर अलग-अलग आपका ऑप्शन आ जाता है तो उस केस में या तो परसेंटेज बनाओ या पॉइंटों में लेके चलें, काम करने की शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले आता हूं मैं पांच बटे छह पे। एक चीज और बोलना चाहूंगा, कौन सा सबसे बड़ा मान पूछा है ना अपने पास में, तो सबसे बड़े के अंदर देखो पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन, इन तीन ऑप्शन में किसी प्रकार की एनर्जी नहीं लगाना। क्यों नहीं लगाना उसका कारण देखो, क्या जिस भिन्न के, सुन लेना ढंग से मेरी बात, जिन भिन्नों के अंश व हर का अनुपातिक अंतर समान हो, अंश और हर का अनुपातिक अंतर समान हो तो बड़े अंश वाली भिन्न बड़ी होती है और छोटे अंश वाली भिन्न छोटी होती है। बात सिर्फ इतनी सी अपने पास में। अब देखिए यहां से अपने पास में पांच बटे छह और सात बटे आठ, सब में पांच और छह में अंतर एक का, सात और आठ में अंतर एक का, ग्यारह और बारह में अंतर एक का। क्या अंश और हर में अंतर समान नहीं है? अगर ऐसा है तो बड़े अंश वाली भिन्न बड़ी और छोटे अंश वाली भिन्न है छोटी होती है। आपसे सबसे बड़ा पूछा है तो पहले तीन में ए बी और सी में तो बड़ा कौन है? सी है अपने पास में, यानी ए और बी तो सी ऑप्शन से छोटी है। अब दो ऑप्शन बचे हैं सी और डी, इनको चेक कर लेते हैं। ग्यारह बारह और दो पांच में से बड़ी कौन सी है तो चेक करते हैं। ग्यारह पंजे पिचपन होता है, बारह दुआ चौबीस होता है, और उस आप अच्छे से जानते हैं कि ऐसा करने के बाद में बड़े मान के नीचे की भिन्न बड़ी होती है। तो मेरा सही ऑप्शन जा रहा है सी के साथ में। आपका क्या कहना है? बिल्कुल बढ़िया सी जा रहे हैं संदीप, अर्श, कुलदीप, हरीश, भीम, अनु, बिल्कुल सही जा रहे हैं आप सी ऑप्शन पे। तो ये ध्यान रखना है। एक बार फिर से बोलना चाह रहा हूं मैं, देखो कुछ अगर आप आज भिन्न की बात चल रही है तो सीख लेते हैं। अगर आपका ऐसा क्वेश्चन आ जाता है पांच बटे तेरह, दो बटे तेरह, आठ बटे तेरह और ग्यारह बटे तेरह, अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, इसमें क्या समान है? क्या सभी का हर समान है, सभी के हर समान है। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो इसका क्रम जमाने के लिए केवल ध्यान रखना है, अंश छोटा भिन्न छोटी, अंश बड़ा भिन्न बड़ी। तो सबसे छोटा अंश कौन सा है? दो बटे तेरह। इससे बड़ी संख्या कौन सी होगी? पांच बटे तेरह। इससे बड़ी संख्या कौन सी होगी? आठ बटे तेरह। और सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? ग्यारह बटे तेरह। कौन सा मान समान हो? जब आपका हर इक्वल हो। लेकिन इसी क्वेश्चन को बदल देते हैं। अगर यही क्वेश्चन आपका ऐसा होता तो क्या देखिएगा, अगर आपने लिख दिया तो तेरह बटे पांच, तेरह बटे में दो, तेरह बटे में आठ और तेरह बटे में ग्यारह। अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए और अब आपसे पूछ ले कि अब से ही क्रम बनाओ छोटे से बड़े की ओर में, अब क्या समान है? सभी के अंश समान है, सभी के अंश समान है। तो उस केस में ध्यान रखना है, थोड़ा अपोजिट विलोम शब्द की तरह याद रखना। यदि अंश समान है तो हर छोटा तो भिन्न बड़ी, हर बड़ा तो भिन्न छोटी। तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी आएगी? हर बड़ा कौन सा है? तेरह बटे ग्यारह। इससे छोटा हर कौन सा है? तेरह बटे आठ। इससे छोटा हर कौन सा है? तेरह बटे पांच। और सबसे छोटा कौन सा है? तेरह बटे दो। हर छोटा तो भिन्न बड़ी, हर बड़ा तो भिन्न छोटी, ये दूसरा नियम होता है। और तीसरा आपको मैंने अभी बताया था, कैसे देखिएगा, तेरह बटे सत्रह, पाँच बटे नौ, ग्यारह बटे पंद्रह, इक्कीस बटे में पच्चीस। आपके सामने एक ऐसा क्वेश्चन दे दिया अपने पास में और अब आपसे कहा कि बताइए इनका आरोही क्रम कौन सा है। तो ये तीसरा पॉइंट ध्यान रखना है अपने को भिन्नों की तुलना करते समय। क्या ध्यान रखना है कि यदि आपके सामने एक ऐसा प्रश्न रख दिया जाए जिसका अंश और हर का अनुपातिक अंतर इक्वल हो, ऊपर और नीचे का जब घटाने का काम करे तो अंतर समान प्राप्त हो। देखो है क्या सभी में, तेरह और सत्रह में गैप कितने का है? क्या जी चार का है। तेरह और सत्रह में गैप कितने का है? चार का। पांच चार नौ में कितने का? चार का। ग्यारह पंद्रह में चार का। इक्कीस पच्चीस में चार का। है या नहीं है? सभी का अगर अंश और हर का अनुपातिक अंतर समान है तो कोई रफ काम नहीं करना। अंश छोटा भिन्न छोटी, अंश बड़ा भिन्न बड़ी, केवल इतना ध्यान रखना है। तो छोटा अंश कौन सा है? पांच बटे नौ। इससे बड़ा कौन सा है? सॉरी पांच बटे नौ। उसके बाद कौन सा है? ग्यारह बटे पंद्रह। उससे बड़ा अंश कौन सा है? तेरह बटे सत्रह। और फिर लास्ट वाला कौन सा है? इक्कीस बटे पच्चीस। ये तीन बातें अगर ये याद रखते हो और वज्र गुणन विधि जो मैं बाई ऑप्शन बता चुका हूं, अगर ये चार बातें जानते हैं तो भिन्नों की तुलना करने पे कुछ मर्जी प्रश्न बंदे, छोटा बड़ा बीच वाला आरोही अवरोही क्रम कुछ मर्जी पूछे, कभी गलत नहीं होता। तो ये तीन प्रश्न का अगर मैं थोड़ा सा साइड में हट जाता हूं, या तो आपको कर लेना आना चाहिए, नहीं आए तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आप इसे चेक कर पाए बाद में। लेकिन ये तीन ही क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा ध्यान से अपने पास में तीन बातों का नॉलेज होना जरूरी है जब आप किसी नियम से करते हैं या किसी तरीके से करते हैं तो। ठीक है, <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये बड़ा शानदार क्वेश्चन है, यहां समझ मांग रहा है आपका क्वेश्चन, काम नहीं करना, <coughs> कोई एक्स नहीं, कोई वाई नहीं, कोई बड़ी गणित नहीं। कीजिए। क्वेश्चन कहता है कि दो पूर्ण संख्या, पूर्ण मतलब दो संख्या पूरी पूरी हो, कोई पॉइंटों वाली नहीं चाहिए, उनका गुणा करो तो सैंतीस आएगा। अब उनका अंतर कर दो और फिर जो अंतर आया उसका वर्गमूल करो तो रिजल्ट बताओ कितना आएगा, जल्दी से बताएं। उसे काट दो, और तो क्या कहूं मैं, राइट वाला है तो पड़े रहने देना, लेफ्ट काट दो, कोई दिक्कत नहीं। आइए, कितना आसान और अच्छा प्रश्न है। क्या आप जानते हैं कि सैंतीस एक अभाज्य संख्या है? सैंतीस एक अभाज्य संख्या है, इसका मतलब वो किसी भी पाड़े में नहीं आता, सिर्फ अपने पाड़े में आता है। और अपने पाड़े में आता है तो बताओ सैंतीस का टुकड़े क्या हुए? सैंतीस इंटू एक।
अब दो बातें देखो, क्या गुणनफल सैंतीस है? बिल्कुल है जी। क्या वो संख्या पूर्ण है? बिल्कुल है। क्या जानते हो पूर्ण वोल नंबर्स के बारे में? वो संख्या जो जीरो से बड़ी हो वो पूर्ण संख्या है। बस आपका क्वेश्चन खत्म हो। आपके दो संख्या, एक सैंतीस है और एक एक है। अब वो कहते हैं उनका अंतर करो, कर देते हैं भाई, अंतर कौन सा खतरनाक है, ये कर दिया, अंतर आ गया छत्तीस। अब कहता है उसका वर्गमूल करो, वो भी कर देते हैं, छत्तीस का वर्गमूल कर दिया, कितना आ गया छह। इतना आसान प्रश्न और इसके लिए आप सोच रहे थे ऑप्शन ए, हाँ बिल्कुल बढ़िया, बहुत अच्छी बात आप देख रहा हूं मैं, सबके आंसर सही जा रहे हैं, यहाँ से छह आएगा अपने पास में। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिए। अब यहाँ पर अगर हम अभाज्य नहीं जानते, संख्या की प्रॉपर्टी नहीं जानते, तो लेके बैठे रहते इस प्रश्न को, माना मेरी एक संख्या एक्स और दूसरी वाई, उलझ के रह जाएंगे, ध्यान रखना ऐसे प्रश्नों में। तो आइए क्वेश्चन नंबर दस हुआ, बढ़ते हैं आगे ग्यारह की ओर। आर एस प्री दो हजार सोलह, बड़ा आसान क्वेश्चन है अपने पास में। क्वेश्चन ये कहता है पांच के पावर इकतालीस, सात के पावर उनहत्तर, तीन के पावर सत्तावन में इकाई का अंक क्या आएगा ये बताइएगा। इकाई अंक के तीन ग्रुप बनाए थे, याददाश्त में है क्या अपने पास में? पहले ग्रुप में तो है जीरो, एक, पांच, छह। क्या विशेष बात? समान अंक होता है। दूसरा ग्रुप कौन सा? चार और नौ। जिन्होंने ये क्लास नहीं लगाई, प्ले लिस्ट में Jr Accountant के कोर्स पे जाके वहां से चेक कर लेना, बड़े अच्छे से मैंने पूरे एक दिन में करवाया है ये काम अपने को। इसमें क्या देखना है, क्या घात देखना है, सम है या विषम है? अगर चार की पावर विषम हुआ तो चार, चार के पावर सम हुआ तो छह, नौ के पावर विषम हुआ तो नौ, और नौ के पावर सम हुआ तो एक, ऐसा किया था। उसके बाद में कौन बच गया? दो, तीन, सात और आठ। तीसरे ग्रुप में जब क्वेश्चन आता है तो क्या करना चाहिए? घात में चार का भाग देंगे, भाग देने के बाद में जो शेषफल प्राप्त होता है वही उसके क्या बनाएंगे? घात। लेकिन अगर ऐसे प्रश्न में शेषफल जीरो आ जाए तो घात आपको सदैव लगाना है कितना? चार। ये आपका करने का तरीका था। बी ऑप्शन दे रहे हैं पांच, मैं भी चेक कर लेता हूं जल्दी से। देखिए पहले पांच, पांच का तो कोई डाउट नहीं है, पहले ग्रुप में पांच का पांच आएगा। सात तीसरे ग्रुप में है, उनहत्तर में चार का भाग देंगे, शेषफल आएगा एक, और सात की पावर एक का मान होता है सात। तीन तीसरे ग्रुप में है सत्तावन, घात में चार का भाग देंगे, छप्पन तक पूरा पूरा जाएगा, एक बचेगा, तीन की पावर एक का मान हुआ तीन। अब इसे हल कर देते हैं, पांच साते पैंतीस का पांच, पांच तिया का पंद्रह, पंद्रह का इकाई का आया पांच, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल बढ़िया। यदि आपको ये ग्रुप तरीके से याद है और याद रखना होगा, ये आपकी मजबूरी है। मैंने कहा था यदि आपने इसे छोटा करते हुए केवल लास्ट तरीके से आपने प्रश्नों को करनी, करना शुरू कर दिया तो वो प्रश्न आपके हाथ से जा सकता है जिसमें एक्स और वाई के रूप में घात आ जाए। और इसका रिजल्ट आपने संख्या पद्धति का जो मैंने पहला टेस्ट लिया था उसमें देखा था, आपको दिया था मैंने कि घात कभी चर रूप में भी आ सकती है और संभल के काम करेंगे अपने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह बिल्कुल बढ़िया करे थे आप, अच्छा हुआ है। अब ये क्वेश्चन Jr Accountant 2016 का, जिसमें छोटा सा जोड़ घटाव के बारे में बात की गई थी, आपको पहले क्वेश्चन लैंग्वेज समझ में आ जाना चाहिए।
कि जी तीन अंकों की संख्या है, बिल्कुल है जी, कौन कौन सी है? चार, पी और तीन, ये तीन अंकों की संख्या है। इसमें नौ सौ चौरासी जोड़ो, जोड़ देंगे जी, ये जोड़ दिया। जोड़ने के बाद में आपका जो रिजल्ट प्राप्त हुआ है वो तेरह क्यू सात प्राप्त हुआ है। और अब आपको कहता है कि ऐसा जो रिजल्ट आया है आपका, वो जो रिजल्ट है वो ग्यारह से पूरा पूरा कटेगा, ग्यारह से पूर्ण विभाजित है। तो भाई आप जानते हैं क्या ग्यारह का नियम क्या होता है? नहीं जानते तो सीख लो, बार बार बता रहा हूं मैं फिर भी, और याद हो जाना चाहिए कि सम और विषम स्थानों के अंकों का योग, दाएं तरफ से एक पहले अंक से लेके एक एक अंक छोड़कर राउंड करते चलो, गोला बनाते चलो और उनका जोड़ करो। उनका जोड़ करेंगे तो सात और तीन कितना हो गया, दस। अब पीछे बचे अंकों का जोड़ भी इसके बराबर आना चाहिए। अगर अंतर जीरो हो जाए या ग्यारह के पाड़े में आ जाए तो संख्या पूरी ग्यारह से कटती है। तो जब इनका जोड़ सात और तीन दस हो गया तो एक और क्यू का जोड़ भी दस होना चाहिए। अब दस कब होगा, एक में क्या जोड़ें कि दस हो जाए, तो आप कहोगे कि जी क्यू की जगह नौ लगा दो काम बन जाएगा। तो क्यू की जगह नौ लगा देते हैं, तो यहां लगा दिया हमने नौ, तो क्यू की वैल्यू तो प्राप्त होगी जी नौ, ये लिखा मैंने, क्यू का मान नौ। अब जोड़ करना है अपने, जोड़ कर लेते हैं। चार और तीन कितना होता है, सात होता है। नौ और चार तेरह दे रखा है, तो आठ में क्या जोड़ूं कि नौ हो जाए, आठ में क्या जोड़ूं कि नौ हो जाए, तो आप कहोगे एक जोड़ दो, तो एक जोड़ दिया तो ये रहा P का मान प्राप्त हो गया एक। आपसे पूछा है P और Q का जोड़ कितना है, P और Q के जोड़ की बात करें तो एक प्लस नौ जोड़ प्राप्त हुआ कितना, दस, यही आपसे पूछा था, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल बढ़िया जा रहे हैं दस के साथ में। आर एल बिल्कुल ठीक है, अन्नू दस ठीक है, बाकी साथी रुके हुए हैं, क्या सोच रहे हैं, क्या दे, क्या देख रहे हैं वो आप देखो। पर प्रश्न इतना बड़ा नहीं था कि जितना बड़ा आपने समझ रखा है या जितनी देर तक आप इसे रोक के बैठे हैं। हाँ बिल्कुल दिनेश कुलदीप दस आएगा, सुनील ठीक है, लेकिन समय ज्यादा लिया ये गलत बात है। देखो पहले ग्यारह का विभाजकता का नियम लगाना है जिससे क्यू की वैल्यू प्राप्त हो जाएगी, फिर जैसे क्यू की वैल्यू मिली फिर आपको सीधा जोड़ करना है, जोड़ करने से आपका अंक प्राप्त हो जाता है। नौ और एक का जोड़ हुआ दस। क्वेश्चन नंबर बारह Jr Accountant 2016 का। चलिए आइए क्वेश्चन करते हैं अपने एक और। ये कल भी किया था, तीन के विभाजकता के नियम पे बना क्वेश्चन, तो इसे इसमें देरी नहीं होगी, आप जल्दी करेंगे, अच्छे सा करेंगे, बताइएगा मुझे। तो वह कौन सा पूर्ण अंक है जो स्टार के स्थान पर आएगा तो काम बन जाएगा अपने पास में। तो तीन का विभाजकता का नियम क्या जानते हैं आप? क्या जी ये तो एक आसान सा प्रश्न है, सारे अब तो आठवीं क्लास के बच्चे भी करने लगे इसको बड़े अच्छे से अपने गणित को पढ़ पढ़ के।
है ना। तो आपको तो आता होगा इस क्रम से। सबसे पहले अंकों का जोड़ करना है, और मैंने तरीका बताया था अंकों का जोड़ करते चलोगे बड़ा बन जाएगा। छोटा करने का तरीका कि जैसे मैंने चार और दो जोड़ा, छह हो गया, और छह तीन के पाड़े में आता है तो छोड़ दिया, छह तो गया तो गया अपने पास में। जब जैसे ही जोड़ तीन के पाड़े में आता चले छोड़ते चलो, आपका काम आसान होगा। तीन तो खुद तीन के पाड़े में आता है, ये बात भी ठीक है। पांच और एक छह, ये भी तीन के पाड़े में आता है, ये ठीक है। बचा क्या सात, लेकिन सात तो तीन के पाड़े में नहीं आता। तो सात के जस्ट बाद ऐसी कौन सी संख्या जो तीन के पाड़े में आए, क्या जी वो तो नौ है। और सात का नौ कब बनेगा, जब आप क्या जोड़ दो, दो। तो बस आपसे यही पूछा था कि उस स्टार की जगह क्या लगाएं, तो आपका कहना होगा कि सी ऑप्शन लिख दो, दो जोड़ना है अपने को। हाँ बिल्कुल बढ़िया जा रहे हैं संदीप, अनु, हरी, सुनील, सही जा रहे हैं अपने पास में। ऑप्शन कौन सा था, सी जा रहा है। हाँ दिनेश दो। तो ये ध्यान रखना है तीन का। विभाजकता के नियम तो पढ़ ही लीजिए, भले ही वो छोटे क्लास का काम है, विभाजकता का नियम और स्थानीय मान, जातीय मान इतना प्राथमिक स्तर का पॉइंट है, लेकिन आप प्रीवियस ईयर के प्रश्नों को करते देख रहे हैं कि बड़े-बड़े एग्जाम में भी इन चीजों को उठाया है, जो कि एक आसान चीज है अपने लिए। तो ये 2016 Jr Accountant का एक और प्रश्न नंबर तेरह। आइए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, Jr Accountant का एक और क्वेश्चन। कितनी बड़ी विशेष बात है, संख्या पत्ती के इकाई अंक पर दो क्वेश्चन आपसे पूछे गए। अभी एक जस्ट आपने किया था और एक और अभी अपने सामने है जिसमें इकाई अंक पे बात चल रही है अपने पास में, और इसमें फिर से इकाई अंक पूछा है तो बताओ कैसे होगा। अब जितनी मेहनत करनी है कर लो, लेकिन वास्तव में ये एक ऐसा क्वेश्चन है जिसमें करना नहीं केवल देखना है, और आप वो चीज देख पाएंगे कि नहीं वो तो आप बताएं, मेरा तो बहुत बार बताया हुआ है ये काम आपको। बिल्कुल बढ़िया, जीरो। क्यों आएगा जी जीरो? के जी गुणा की बात हो रहा है। आप अच्छे से जानते हैं कि पांच वाले का तो इकाई अंक पांच ही आएगा, जितनी मर्जी बड़ी घात लगा दीजिए फर्क ही नहीं पड़ता। मैंने तीन सौ सत्रह नहीं देखा, आप भी मत देखिए, क्योंकि इकाई अंक पांच का तो पांच आएगा, क्योंकि पहला ग्रुप में जीरो एक पांच छह के ऊपर कितनी भी बड़ी घात क्यों ना लगा दें, इकाई अंक में कोई परिवर्तन नहीं है। और बाद के अंकों में देखिए आपका इकाई अंक चार है, क्या ये एक सम संख्या नहीं है? और आप अच्छे से जानते हैं कि सम के ऊपर कितनी भी बड़ी घात क्यों ना बना दो, रिजल्ट तो सम आएगा। और आप अच्छे से जानते हैं कि किसी भी सम संख्या का गुणा अगर पांच से करोगे तो इकाई अंक तो हमेशा और हमेशा जीरो ही आएगा, और जीरो को सैकड़ों बार गुणा कर लो किसी और से तो ये तो जीरो ही मिलेगा। ऑप्शन ए प्राप्त होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करना नहीं था, देखना था, ये मैंने आपको इशारा दिया था। चलिए आज के अंतिम और लास्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं अपने। एक बार फिर से Jr Accountant, अब इसे संयोग कहें या कुछ कहें, आपके Jr Accountant 2016 में तीन क्वेश्चन ऐसे लगातार आए हैं जो सिर्फ और सिर्फ इकाई अंक पे आधारित है आपके लिए। और ऐसा बहुत कम होता है कि एक ही तरह के लगातार प्रश्न आ जाएं, लेकिन ये पूछे हैं तो भी पूछे हैं, अपने कैसे मना कर सकते हैं, पर Jr Accountant के इकाई अंक पे बने अपने पास क्वेश्चन। तो आ जाते हैं अपने पास में उसी क्रम में। देखो छह का तो छह आएगा कि नहीं आएगा, छह का तो छह ही आएगा, क्यों? क्योंकि ये पहले ग्रुप में इसके ऊपर कितनी भी बड़ी घात लगा दो इकाई अंक तो छह ही आएगा अपने पास। तीन की पावर पैंसठ, तो क्या आप जानते हैं कि पंद्रह चौके साठ, सोलह चौके चौसठ, तीन आता है तीसरे ग्रुप में, इसलिए घात में चार का भाग देना है। पैंसठ में चार का भाग दिया, एक शेषफल आएगा और जो शेषफल आता है वही उसकी घात बनती है तीन की पावर एक। सात आ जाते हैं, सात की पावर इकहत्तर, अड़सठ पूरा पूरा जाता है क्योंकि सात भी तीसरे ग्रुप में है, घात में चार का भाग देना है, इकहत्तर में चार का भाग देंगे, शेषफल आएगा तीन, और जो शेषफल आता है वही उसकी क्या बना देते हैं, घात बना देते हैं। अब अपना क्वेश्चन कर लेते हैं। तीन की पावर एक का मान तीन, छह का छह, इस पे तो जो मर्जी लिख देते हम छह लिखने वाले थे। और ये सात की पावर तीन का मान होता है तीन सौ तियालीस, और तीन सौ तियालीस का इकाई अंक तीन। अब इनका गुणा करना है तो गुणा करेंगे तो क्या होगा, छह तिया अठारह, आठ तिया चौबीस, इकाई अंक क्या प्राप्त हुआ चार, कौन सा ऑप्शन नंबर डी। और मैं देख पा रहा हूं बहुत बढ़िया कुलदीप, सबसे पहले भीम भी बहुत शानदार तरीके से आप मैथ करें तो आपका सही आंसर संदीप बिल्कुल बढ़िया चार, दिनेश बिल्कुल बढ़िया सी, अपने सी क्यों जा रहे हो दिनेश, गलत है भाई, छह गलत है, मारो डिलीट मारो अपने कमेंट को जल्दी से। हाँ बहुत बढ़िया, चार आएगा अपने पास में। तो ये है अपने आज के क्वेश्चन 2016 का, अभी भी क्योंकि 2015 से 16 में पहुंच गए, 16 कंप्लीट नहीं, 16 के क्वेश्चन अभी भी बाकी है, पर क्योंकि अब तो आपकी मैंने टेस्ट सीरीज और शुरू कर रखी है तो काम का बर्डन और ज्यादा बढ़ चुका है मेरे पे, और इसलिए किसी भी परिस्थिति के अंदर मैं मैक्सिमम तो चांस रहेगा कि क्लास मिस करूंगा नहीं चार बजकर तीस मिनट पे, लेकिन अगर हो गई तो किसी दिन हो गई, लेकिन सूचना टेलीग्राम पे मैं डालता रहूंगा। इस क्लास की पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर मैं डाल दूंगा, Aimers Academy maths नाम से सर्च मारेंगे तब भी मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपके पास में है। आज फ्राइडे है मेरे ख्याल से, यही है क्या बताओ जल्दी से, वार तो मेरे को भी याद नहीं। अगर फ्राइडे है तो, अगर ऐसा है वास्तव में तो फिर अपनी अगली क्लास तो मंडे को ही होगी, दो दिन का बीच में गैप है, तो जो विद्यार्थी नए जुड़ रहे हैं अपने पास में, उन्होंने संख्या पद्धति टॉपिक पहले नहीं पढ़ा, तो इन पिछले दो दिनों के अंदर आगे आने वाले दो दिनों में संख्या पद्धति टॉपिक को Jr Accountant प्लेलिस्ट में जाइएगा, Jr Accountant में संख्या पद्धति टॉपिक पूरा अच्छे से करवा रखा है, उस टॉपिक को करके आइए ताकि आगे के 2016 के बाद में प्रश्नों का स्तर और जबरदस्त बढ़ेगा, आप उनके लिए तैयार हैं उनका मूल्यांकन करने के लिए। और ये जरूर देखें कि क्या आप ऐसे स्तर पे अगर अब आज के दिन में हमें क्वेश्चन मिलता है तो कर पाते कि नहीं। और संडे को टेस्ट है ही अपने पास में, संडे का टेस्ट मैं रिपीट कर देता हूँ, Jr Accountant, आरएस और उसके बाद में पटवारी, तीनों के लिए तो प्रतिशत नहीं, सॉरी अनुपात टॉपिक बना रहेगा, अनुपात समानुपात। और स्कूल व्याख्याता जिनका टारगेट है उनके लिए बहुपद टॉपिक एप्लीकेशन पे बना रहेगा। और आज ही मैंने टेलीग्राम पे मैसेज डाल दिया आपको, जिनका आईफोन वाले विद्यार्थी हैं उनको उस लिंक के माध्यम से आपको पहले किसी अपने और एंड्रॉयड फोन के अंदर या लैपटॉप के अंदर पहले आईडी को रजिस्टर्ड कर लेना है। रजिस्टर्ड करने के बाद में मैंने टेलीग्राम पे जो लिंक दिया उस लिंक को टच करेंगे, वहां से आपको पहले नंबर पे ओआरजी कोड मांगेगा, दूसरे नंबर पे आपने जो मोबाइल नंबर लगाया वो, और तीसरे नंबर पे जो आपने पासवर्ड बनाया है वो एक बार रजिस्टर्ड किसी और मोबाइल से कर लीजिएगा आप। ओआरजी कोड मैंने आपको शेयर कर दिए, अट्ठाईस तीस सात सौ पच्चीस मैंने आपको दे रखा है टेलीग्राम पर, वो लगाएंगे तो आपके आईफोन के अंदर भी वे क्लासेस बड़े स्मूथ तरीके से अच्छे तरीके से चलेगी। तो संडे के टेस्ट के साथ में और उसके बाद में मंडे को नेक्स्ट क्लास चार बजकर तीस मिनट पे, अगले दो दिन अपने यूट्यूब की और एप्लीकेशन के दोनों क्लास ऑफ रहेगी। आपके, अ, बहुत कुछ देने के मामले में या तो नोट्स के मामले में, टेस्ट के मामले में, क्लासेस के मामले में दो दिन का स्पेस मुझे चाहिए ताकि मैं अगले पाँच दिन का काम आपको और अपडेट करके दे सकूं। तो आज इतना ही, मिलते हैं कल नई क्लास के साथ, कल यानी सोमवार को। उम्मीद है कि आज भी बहुत कुछ सीखने को मिला, क्लास बढ़िया गई है आपके साथ चलते चलते समय का पता नहीं चलता, लेकिन क्लास को लाइक जरूर कीजिएगा। आपके उन सभी साथियों को जोड़ो जो मैथमेटिक्स में काम करना चाहते हैं और मैथमेटिक्स को अच्छा बनाना चाहते हैं। ऑफलाइन क्लास बुधवार को मैं शुरू करूंगा, टाइमिंग बना रहेगा एक बजे से दो बजे के, लोकेशन मैं टेलीग्राम पर आपको शेयर कर दूंगा। आज इतना ही, धन्यवाद।